लता मंगेशकर जी भले ही अब हमारे बीच में नहीं हैं लेकिन लगातार उनकी लेगसी जो है वो जिन्दगी भर के लिए मेटियन रहेगी जब तक लोग गानों की कदर करेंगे तब तक लता मंगेशकर की कदर होगी क्योंकि गाने और लता मंगेशकर गूस हैंड इन हैंड हम सभी जानते हैं कि लता मंगेशकर जी अब भले ही हमारे पीच में नहीं है लेकिन उनके किसे, उनकी यादे, उनके गाने सब जीवत हैं और वो यहीं है और यहीं रहेंगे ऐसे में मैं आपको बता दूँ कि हाली में एक बात काफी जादा सामने आ रही है कि आखिर क्यों कभी भी लता मंगेशकर जी ने साधी नहीं की क्यों कई बार चाहते हुए भी वो शादी के बंदें में नहीं बन पाई वेलेस बारे में खुद ही एक इंटिव्यू में लता मंगेशकर जी ने रिवील किया था तो चलिए आज आपको बताती हूँ अपने पाँच भाई बहनों में लता मंगेशकर जी सबसे बड़ी है उनके पिता सुई दीनानात मंगेशकर के दिहांत के बाद घर की सारी जिम्मेदारियां लता मंगेशकर जी के कंधों पर आगई घर की पूरी की पूरी जिम्मेदारी ऐसे में सबसे बड़ी बहन होने के नाते और तीन और बहने और एक भाई होने के नाते लता मंगेशकर जी ने चाहकर भी कभी शादी नहीं की क्योंकि सारे भाई बहनों की जिम्मदारी कहीं ना कहीं उनकी कंधों पर थी और जब तक उन्हें लगा कि अब उनके सारे भाई बहन इंडिपेंडेंट हो चुके हैं अब वो अपने भाई बहनों को उनके हाल पर छोड़ सकती हैं तब तक शायद लता मंगेशकर जी की जिंदगी बहुत आगे निकल चुकी थी मैं आपको बता दू कि लता मंगेशकर जी ने खुद इस बारे में रिवील किया था और कहा था कि जब से पिता जी गुजर गए उसके बाद से क्योंकि मैं सबसे बड़ी बहन थी तो by saying it और by unsaid meanings लेकिन घर की सारी जिम्मदारी मेरे कंदों पर आ गई थी जिसके बाद से मैं शादी करना जरूर नहीं समझा लेकिन मेरी पूरी जिंदगी भाई बहन का ध्यान रखते हुए भाई बहन का कही ना कहीं उनकी जिम्मदारे उचाते हुए ही निकली है जिस रीजन से मैं कभी शादी नहीं कर पाई वैल आपको क्या है कहना लगा मंगेशकर जी के बात पर हमें बताईए का जरूर कामें सेक्षिन ले जो काम किया उससे अब जो आ रहा है वह बहुत अलेभ है मतलब मैं यह ने कहूंगे के बुरा है पर हम लोग उसमें अच्छिन लगते हैं मतलब मैं यह कहूंगे के आज की फिल्म मिजिक में मैं गाना का हूँ, तो शायद मेरे अच्छा मैं गाना ही सुकूँगी. मतलब इतना चेंज हुआ है, इसमें मैं किसी को दोश नहीं देती हूँ, पर यह जैसे दुनिया की रीत है, हर चीज बदलती है, दुनिया गोल है, वो तो यहां से जाती है, तो यहां आती है, तो उसका कोई इलाज नहीं है.